हरिओम स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Freestudybylodhisir के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम लेकर के आए हैं गणित में लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्तक की एक सीरीज, जिसका आप देख लेना शायद ये part 6 या part 7 इसका होगा, जिसमें हम आज आपको बताने वाले हैं युग्मों की संख्या ज्ञात करना, जोड़ना, घटाना, गुणा आदि पर आधारित कई कई अच्छे टाइप के क्वेश्चन होंगे जो मुख्यतः एसएससी एग्जाम और रेलवे एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। आज हमने उन्हीं अच्छे प्रश्नों का इसमें, प्रश्नों को इसमें शामिल किया है। तो स्टूडेंट्स, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें। इसी प्रकार के अच्छे मैथ्स के वीडियो, रीजनिंग, जीके, साइंस, शिक्षक भर्ती परीक्षा के उपलब्ध हैं हमारी प्लेलिस्ट में, आप जाकर के उनको देख सकते हैं। तो आइए स्टूडेंट्स प्रारंभ करते हैं। इसकी हमने लघुत्तम महत्तम की एक सीरीज प्रारंभ की है, जिसमें लगभग हम 8 वीडियो इसके लाएंगे और 8 वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन इसके होते होंगे हम सभी आपको करवा देंगे। तो आइए देखते हैं आज का जो टाइप फर्स्ट है इसमें किस प्रकार के प्रश्नों को शामिल किया गया है। प्रश्न फर्स्ट इसमें स्टूडेंट्स कह रहे हैं, कह रहे हैं दो संख्याओं का योग 84 एवं उनका महत्तम समापवर्तक 12 है। ऐसी संख्याओं के कुल कितने युग्म होंगे, मतलब ऐसी संख्याएं कि कितने जोड़े होंगे कि जिनका योग 84 बने और उनका महत्तम समापवर्तक कितना बने, 12 बने। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस प्रकार के प्रश्नों को हम कैसे करते हैं। सबसे पहले तो आप एक चीज ध्यान रखना स्टूडेंट्स कि इस प्रकार के प्रश्नों में जो महत्तम समापवर्तक होता है ये एक यूनिट के बराबर मान लिया जाता है। आप ऐसा मान लें। अब कैसे होता है ये अभी हम आपको बता रहे हैं। महत्तम समापवर्तक कितना होता है, एक यूनिट। अब जो भी यहाँ लिखा होता है, जैसे कह रहा है कि दो संख्याओं का योग 84 है और उनका महत्तम समापवर्तक कितना है, 12 है। अब स्टूडेंट्स इसमें जैसे हम एक संख्या को ए मान लें और दूसरी संख्या को हम बी मान लें, तो फिर यदि वो कह रहे हैं कि महत्तम समापवर्तक 12 है, तो यदि महत्तम समापवर्तक एक यूनिट होता है तो ए का मान कितना हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा 12 यूनिट। ठीक है, मतलब 12 ए, और फिर दूसरी जो संख्या हो रही होगी वो कितनी हो, हो रही होगी, 12 बी। तो इन दोनों का उनने क्या कहा है, योग कहा है। तो 12 ए धन 12 बी, इनका योग हमें कितना रख देना है यहाँ पर, इसका योग हमें रख देना है स्टूडेंट्स यहाँ पर कितना, 84। ठीक है, दो संख्याओं का योग कितना कह रहे थे, 84। दो संख्याएं अपन ने ए और बी मान ली, तो उन संख्याओं में अपन ने 12 का गुणा कर दिया। महत्तम समापवर्तक का गुणा होता है हमेशा, आप याद रखो, क्योंकि महत्तम समापवर्तक से वो संख्याएं विभाजित होती हैं। तो बारह ए धन बारह बी बराबर 24 हो गया। तो यहां से जब हम 12 कामन ले रहे होंगे स्टूडेंट्स, 84 हो गया। यहां से जब हम 12 कामन ले रहे होंगे तो यहां मिल जाएगा ए धन बी बराबर कितना, 84। इसलिए जब हम यहाँ ए धन बी का मान निकाल रहे होंगे तो यहाँ आ रहा होगा चौरासी बटे बारह। ठीक है स्टूडेंट्स, जब हम 12 से इन चौरासी को, 12 से 84 को कैंसिल कर रहे होंगे तो कितने बार जा रहा होगा भाग, बारह सत्ते चौरासी, कितने बार जा रहा होगा स्टूडेंट्स, भाग जा रहा होगा 7 बार। ठीक है, कितने बार जा रहा होगा, 7 बार।
तो बारह से हम चौरासी को कैंसिल आउट करते हैं, बारह सत्ते चौरासी, सॉरी यहाँ कितना लिखेंगे हम, सात लिखेंगे। मतलब a प्लस बी की वैल्यू हमें स्टूडेंट्स कितनी मिल गई, ए धन बी का मान कितना हमें मिल गया, ए धन बी मिल गया हमें कितना, सात। अब हम स्टूडेंट्स क्या करते हैं, ए धन बी का मान यदि हमें सात मिल गया तो अब हम ऐसी संख्याओं के जोड़े यहाँ पर लिखते हैं जिनका योग सात हो रहा हो। यहां हमें देखना है, यदि योग मिलता है तो हम योग सात लिखते हैं, गुणा मिलता तो गुणा, अंतर मिलता तो अंतर। <clears throat> अब स्टूडेंट्स हम <clears throat> ऐसी संख्याओं को देखते हैं जिनका योग सात हो रहा है, तो ऐसे जोड़े हम पहले लिख लेते हैं कि ऐसे जोड़े कितने होंगे जिनका योग सात हो रहा हो। तो सबसे बड़ी से चालू किया करें तो एक तो छह और एक, इनका योग कितना हो रहा, सात। फिर हम देखेंगे अगला जो पेयर बनेगा ये पांच और दो, इनका योग भी कितना हो रहा, सात। फिर और हम अगला पेयर देखेंगे तो चार और तीन, इनका योग भी कितना हो रहा, सात। और स्टूडेंट्स क्या सात और किसी पेयर का मान होता है, नहीं होता। छह और एक सात, पांच और दो सात, चार और तीन सात, आधे के करीब आ जाते, फिर नहीं होता। तो ठीक है स्टूडेंट्स, अब हमें यहां जरा ध्यान से समझना आप, एक संख्या होती है सह अभाज्य। ऐसी संख्याओं को स्टूडेंट्स हम सह अभाज्य संख्याएं कहते हैं जिनका एचसीएफ एक होता है, मतलब जिनका महत्तम समापवर्तक एक होता है, ऐसी संख्याओं को हम सह अभाज्य संख्याएं कहते हैं। तो यहां हमें सह अभाज्य संख्याएं ही लेना होती हैं। तो अब आप देखो यहां कि क्या छह और एक सह अभाज्य संख्याएं हैं, तो बिल्कुल है, छह और एक का महत्तम समापवर्तक एक होगा। क्या पांच और दो सह अभाज्य संख्याएं हैं? बिल्कुल है, पांच और दो का महत्तम समापवर्तक एक होगा। क्या चार और तीन सह अभाज्य संख्याएं हैं? बिल्कुल है, क्योंकि चार और तीन का महत्तम समापवर्तक एक होगा। तो स्टूडेंट्स हम ये कह सकते हैं <clears throat> कि इस प्रकार की संख्याओं के हमें कितने जोड़े मिल गए, तो इस प्रकार की संख्याओं के एक दो तीन, मतलब कितने युग्म होंगे इनकी, तीन युग्म या पेयर या जोड़े हम कहें, ये हमारा क्या होगा, आंसर होगा, मतलब इसका ए ऑप्शन सही था। ठीक है स्टूडेंट, इसी प्रकार से दूसरा क्वेश्चन लिखा है, कह रहे यदि दो संख्याओं का योग सात सौ इक्कीस है और उनका महत्तम समावर्तक कितना है, एक सौ तीन, तो दो संख्या माना ए और बी है, तो उसी प्रकार से हम करेंगे कि एक संख्या यदि ए है तो टोटल वो संख्याएं संख्या का योग कितना बन रहा होगा, एक सौ तीन है, ठीक है, और दूसरी कितनी मान लेते हैं हम बी, तो यहाँ एक सौ तीन बी बराबर इनका जोड़ कितना कह रहे थे, सात सौ इक्कीस कह रहे थे। यहाँ एक सौ तीन हम कॉमन लेंगे तो कितना मिल जाएगा, ए धन बी बराबर सात सौ इक्कीस। जब हम ए धन बी की वैल्यू फाइंड कर रहे होंगे तो ये गुणा में है, काय में आ जाएंगे, ये भाग में आ जाएंगे। एक सौ तीन से जब हम सात सौ इक्कीस को काट रहे होंगे स्टूडेंट्स तो ये कितने बार कट रहे होंगे, ये कट रहे होंगे सात बार। आप काट के देख लेना, सात तीस सत्ते इक्कीस और एक सत्ते सात सौ, ठीक है। मतलब यहाँ भी हमें ए धन बी का जोड़ कितना मिला स्टूडेंट्स, ए धन बी का जोड़ हमें कितना मिला यहाँ पर, हमें सात मिला, ठीक है। अब यदि ए धन बी का जोड़ हमें सात मिला तो पहले हम ऐसी संख्याओं को लिख लेते हैं जिनके योग सात हो रहे हों, तो फिर वही संख्या हमें मिलेंगी। कितनी, एक तो छह और एक सात हो रहा होगा, फिर एक पांच और दो सात हो रहा होगा, और एक चार और तीन सात हो रहा होगा। अब आप देखो क्या ये सभी सह अभाज्य संख्याओं के जोड़े हैं? बिल्कुल, एक और छह का महत्तम एक, पांच और दो का महत्तम एक, चार और तीन का महत्तम एक, मतलब ये तीनों के तीनों जोड़े इसके आंसर होंगे। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, तीन योग बनेंगे। अब स्टूडेंट्स यदि वो संख्याओं का पूछ रहे होते हैं, क्या पूछ रहे होते हैं, यदि संख्याओं का पूछ रहे होते हैं तो हम सात का गुणा करके इन संख्याओं को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। इसका जो ये उनका योग निकलता है इसका यहां गुणा करके हम कुछ संख्याओं को प्राप्त कर सकते हैं। स्टूडेंट संख्याएं कभी नहीं पूछी जाती क्योंकि संख्याएं कई होती हैं, कई बार निकलती भी नहीं है, उसका अलग फंडा है, हम आपको बताएंगे। युग्म यदि पूछे जाते हैं तो युग्म कैसे निकालते हैं हम आपको बताते जा रहे हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, सही ए होगा, इसका आंसर तीन होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अगला क्वेश्चन ये तीसरा है, ये आपको कमेंट बॉक्स में हमें लिख करके बताना है। कह रहे हैं दो संख्याओं का योग पांच सौ अट्ठाईस और उनका महत्तम समावर्तक तैंतीस है, तो ऐसे युग्मों की संख्या कुल कितनी होगी, आठ नौ सात या ननाब्दीज, इनमें से कोई नहीं। अगला कह रहे हैं स्टूडेंट्स यदि दो संख्याओं का योग पांच सौ पच्चीस और उनका महत्तम समावर्तक सात है तो ऐसे युग्मों की कुल संख्या क्या होगी। ऑप्शन है पच्चीस, बाईस, सैंतीस और ननाफ दीज. ये क्वेश्चंस स्टूडेंट्स आप हमें निकाल करके बताएं कि इनका आंसर क्या होगा। स्टूडेंट्स आप कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें इनके आंसर्स को बता सकते हैं। अब हम देख लेते हैं अगला टाइप क्वेश्चन, जिसमें हमने अंतर वाले क्वेश्चंस को लिया है। तो देखते हैं अंतर वाले क्वेश्चंस को हम कैसे हल करते हैं स्टूडेंट्स। इसमें कह रहे हैं दो संख्याओं का महत्तम सत्ताईस उनका योग, ठीक है। ये देखो ये ये ऊपर यहां लिखा है, इसको भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं। तो इसको हम कौन सा क्वेश्चन दे दें, चौथा था तो इसको हम पांचवा क्वेश्चन दे दे रहे हैं। आप कमेंट बॉक्स में हमें लिख करके बताएं कि इसका आंसर क्या आ रहा होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम अंतर पर आधारित क्वेश्चन को देखते हैं। तो क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक बारह है जबकि उनका अंतर कितना है, छत्तीस है। तो हमने आपको अभी बताया था कि महत्तम समावर्तक को हम क्या बनाते हैं, यूनिट बनाते हैं। तो माना हुआ संख्याएं ए और बी हैं, तो हम यहां लिख रहे होंगे कितना, हम लिख रहे होंगे बारह ए ऋण बारह बी बराबर इनका अंतर कितना है, अंतर मतलब घटाना लगा दिया, इनका अंतर कितना है छत्तीस, तो बराबर हम लिख रहे होंगे यहां पर कितना छत्तीस, ठीक है स्टूडेंट्स। यहां हम बारह को कॉमन लेंगे तो कितना मिल जाएगा, ए ऋण बी बराबर छत्तीस। यहां से जब ए ऋण बी का मान निकलेगा तो छत्तीस बटे कितना निकलेगा, बारह, बारह से छत्तीस कैंसिल आउट होंगे, तीन बार ए ऋण बी का मान कितना मिल गया स्टूडेंट्स, हमें तीन मिल गया। अब हम ऐसी संख्याओं को लेते हैं जिनका देखो यहां हमें क्या मिला स्टूडेंट्स, तो फिर यहां हमें अंतर मिला तीन, यहां हमें क्या मिला, अंतर मिला कितना, तीन। अब ऐसी संख्याओं के कितने पेयर हैं जिनका अंतर तीन है, तो देखो कई पेयर हो सकते हैं आप जिनके, जिनका घटाने पर अंतर तीन आ जाए, तो ऐसे तो बहुत से पेयर होंगे। ठीक है, जैसे हम लिखें कुछ भी नौ और छह का पेयर बन रहा होगा, बारह और नौ का पेयर बन रहा होगा, पांच और आठ का पेयर बन रहा होगा, चार और एक का पेयर बन रहा होगा, तो अनंत पेयर बनेंगे स्टूडेंट्स। क्या बनेंगे, अनंत। तो ध्यान रखना इस प्रकार के प्रश्न का हमारा आंसर क्या होता है, अनंत होता है। मतलब अनंत पेयर या असंख्य पेयर, इन्फिनिट पेयर इसके बनेंगे। मतलब ध्यान रखना यदि अंतर का आपको क्वेश्चन आ जाए और यदि कितने जोड़े संभव हैं तो आपको असंख्य या अनंत कह देना है स्टूडेंट्स। इन माइनस वाले क्वेश्चंस का जो आंसर होता है वो क्या होता है, अनंत ही होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अगला टाइप क्वेश्चन अब हम देख लेते हैं, जिसमें अगला टाइप क्वेश्चन हमने लिया है यहाँ गुणा वाले प्रश्नों को, इनको कैसे हल करते हैं इनको देख लेते हैं। ठीक है, इसको आप कुछ भी आज का कोई भी टाइप माने मान के चलो आप आज के हम टाइप टू तक हमने करवा दिए, जोड़ना के बता दिए और क्या बता दिए हमने, घटाना के बता दिए। अब हम आपको कौन से क्वेश्चंस बताने वाले हैं, अब हम आपको गुणा के क्वेश्चंस बताने वाले स्टूडेंट्स कि इस प्रकार के प्रश्न यदि आ जाएं तो गुणा वाले प्रश्नों को हम कैसे हल करते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। कह रहे हैं दो संख्याओं का गुणनफल सत्ताईस सौ है, यदि उनका महत्तम समापवर्तक पंद्रह है तो कितने युग्म बनेंगे और संख्याएं कौन कौन सी होंगी। ठीक है, इसमें संख्याएं भी हम ज्ञात कर सकते हैं, हालांकि यहाँ युग्म के ऑप्शन यहाँ पर हमें दे रखे हैं। तो ठीक है स्टूडेंट्स, अब यदि संख्याओं के गुणनफल का वो कह रहे हैं तो फिर हमें वही रखना है कि महत्तम समावर्तक कितना है, बारह, मतलब यूनिट कितनी है, बारह है। ठीक है, तो दो संख्याएं माना, दो संख्याएं क्या मानते थे हम, ए और बी है, तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, बारह ए गुणा बारह बी, दोनों संख्याओं में महत्तम का गुणा करना है हमें, तो ध्यान रखना जो महत्तम समावर्तक होता है, जोड़ना घटाना गुणा भाग कुछ भी दिया है उसका दोनों संख्या में गुणा करना है। वो कह रहे हैं कि इनका जो गुणनफल है वो सत्ताईस सौ है, तो बराबर लगा के हम सत्ताईस सौ लिख सकते हैं। मतलब समीकरण टाइप में हम इसे क्या कर लेते हैं स्टूडेंट्स, समीकरण टाइप में हम इसे बदल लेते हैं। ठीक है, अब हमें काय का मान निकालना है स्टूडेंट्स, अब हमें मान निकालना है किसका, ए इंटू बी का। ठीक है, तो यहां से हम जब ए गुणा बी की वैल्यू फाइंड कर रहे होंगे तो यहां आ रहा होगा कितना, सत्ताईस सौ बटे ये बारह गुणा बारह कहां रहे होंगे, नीचे आ रहे होंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, जब हम सत्ताईस सौ को बारह गुणा बारह एक सौ चवालीस से काट रहे होंगे तो आप काट लेना, आप यहां पूरा ये बारह से जब हम सत्ताईस सौ को काट रहे हो फिर जितना बचेगा, फिर हम जब बारह सौ से सत्ताईस को काट रहे हैं स्टूडेंट्स तो यहां पर हमारा आंसर जो अच्छा महत्तम समवर्तक कितना है, पंद्रह है, चलो ठीक है पंद्रह, तो फिर हम यहाँ पंद्रह लेके देते हैं, बारह नहीं कितना है, पंद्रह है, सॉरी पंद्रह गुणा पंद्रह, तो यहाँ भी कितना आ जाएगा, पंद्रह गुणा पंद्रह, ठीक है। तो पंद्रह पंद्रह में कितना होगा, दो सौ पच्चीस, और दो सौ पच्चीस से जब हम सत्ताईस सौ काट रहे होंगे, दो सौ पच्चीस से सत्ताईस सौ काट रहे होंगे, तो दो सौ पच्चीस से सत्ताईस सौ काट रहे होंगे तो कितने बार कट रहा होगा, दो सौ पच्चीस से, तो दो सौ अट्ठे सोलह सौ, ठीक है स्टूडेंट। तो ये कट रहे होंगे कितने बार, ये कट रहे होंगे बारह बार, कितने बार, बारह बार, हाँ ठीक, छह सौ और हम्म बारह बार। तो ए गुणा बी का मान कितना आया स्टूडेंट्स, यहाँ ए गुणा बी का मान कितना आया, बारह। मतलब अब हम क्या करेंगे, अब हम ऐसी दो संख्याओं को ढूंढेंगे जिनका गुणनफल कितना आ रहा होगा, बारह आ रहा होगा, ठीक है। तो ऐसे पेयर को हम जोड़ते देखते हैं, ऐसे पेयर को हम देखते हैं जिनका गुणा बारह आ रहा हो, तो एक तो छोटी संख्या से एक से चालू किया करे तो एक तो बारह और एक रहेगा, ठीक है, एक से ही चालू किया करे आप तो, फिर एक छह और छह रहेगा, फिर एक चार और तीन तीचों को बारह रहेगा, फिर एक छह दूनी बारह रहेगा, हाँ मतलब ठीक है, छह और दो को भी हम यहां पर लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, बारह एकम बारह बिल्कुल सही है, छह दूनी बारह, छह चौ छत्तीस हमने जोड़ का, ये गलत है, चार त्रि बारह और छह दूनी बारह। तो अब हम देखते हैं यहाँ पर सह अभाज्य संख्याएं, सह अभाज्य संख्याओं के पेयर हमें लेना होते हैं, सह अभाज्य संख्याओं के पेयर लेना होते हैं, चाहे जोड़ना घटाना गुणा भाग हम कुछ भी कर रहे हैं। सह अभाज्य संख्याएं ऐसी संख्याओं को कहते हैं जिनका महत्तम समवर्तक एक होता है। तो क्या बारह और एक का महत्तम समवर्तक एक है? बिल्कुल है, तो एक पेयर ये हो गया। क्या चार और तीन का महत्तम समवर्तक एक है? बिल्कुल है। क्या छह और दो का महत्तम समावर्तक एक है? नहीं है, क्योंकि दो से छह कट रहे हैं, छह और दो का महत्तम समवर्तक दो है, मतलब ये सह अभाज्य संख्या नहीं है। तो हम छह और दो को क्या करेंगे, छह और दो को हम नहीं लेंगे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर कितने जोड़े बन रहे होंगे, दो जोड़े बन रहे होंगे या दो युग्म बन रहे होंगे। इसका आंसर ए सही होगा। अब यदि वो कह रहे हैं, अब यदि वो कह रहे हैं कि इनके वो संख्याएं क्या हैं, तो जैसे बारह और एक और एक पेयर कितना बन रहा था स्टूडेंट्स यहाँ पर चार और तीन, तो हमें जो उनका गुणनफल का मान निकलता है स्टूडेंट्स, क्या निकलता है, जो उनका <clears throat> जरा ध्यान से आप सुने, जो उनका गुणनफल का मान निकलता है उनका हम गुणा करके देख लेते हैं इन संख्याओं में।
ए का मान, अच्छा हाँ देखो यहाँ क्या कह रहे थे, एक संख्या है पंद्रह ए और एक है कितनी पंद्रह बी, तो ये गुणनफल नहीं, हम कितने का मान रखेंगे, महत्तम समवर्तक यूनिट का मान रखते हैं हमेशा, ध्यान रख लो। मतलब बारह में हम पंद्रह का गुणा करेंगे तो कितना आ रहा होगा यहाँ एक सौ अस्सी, और एक में पंद्रह का गुणा करेंगे तो कितना आ रहा, कितना आ रहा होगा यहाँ पंद्रह, तो एक सौ अस्सी और पंद्रह एक संख्या हो गई। फिर यहाँ चार में भी हम पंद्रह का गुणा करेंगे तो कितना आएगा साठ, और तीन में भी हम पंद्रह का गुणा करेंगे तो पंद्रह त्रि पैंतालीस, तो ये संख्याएं आ रही होंगी कितनी एक सौ अस्सी और पंद्रह, और दूसरी संख्या आ रही होगी साठ और पैंतालीस। तो इस प्रकार से स्टूडेंट्स हम संख्याओं को भी फाइंड यहाँ पर कर सकते हैं। ध्यान रखना, ये हमने मिस्टेक कह दिया था, ये गुणा का, ये गुणा कोई यूनिट नहीं होती, हमने आपको शुरू में ही बता दिया कि यूनिट क्या होती है, महत्तम समावर्तक, मतलब जो हमें महत्तम समावर्तक दिया है उसी यूनिट का इन संख्याओं में गुणा किया जाता है। मतलब हम कितने का गुणा करेंगे इन सब में, हम कितने का गुणा करेंगे स्टूडेंट्स, पंद्रह का गुणा करेंगे। शायद आपको समझ में आ रहे होंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, अगला टाइप है आज का, और आज के अगले टाइप में है क्या कह रहे हैं स्टूडेंट्स, कह रहे हैं दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक, ये टाइप चार आप समझ लें, टाइप चार समझ लें आज का। दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक तेरह तथा लघुत्तम समावर्तक चार सौ पचपन है। यदि उनमें से एक संख्या कितनी है, यदि उनमें से एक संख्या पचहत्तर व एक सौ पच्चीस के बीच में स्थिर है तो फिर वह संख्या क्या होगी, ये हमें फाइंड करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसको करने के लिए वही जैसा कि शुरू में हमने आपको ध्यान करो एक फार्मूला बताया था कि दो संख्याओं का गुणनफल उनके लघुत्तम और महत्तम समावर्त के गुणनफल के बराबर होता है। मतलब पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर क्या होता है, एलसीएम गुणा एचसीएफ, ये होता है स्टूडेंट्स। पहली संख्या और दूसरी संख्या का जो गुणनफल होता है, ये दोनों संख्याओं का गुणनफल उनके लासा और मासा के गुणनफल के बराबर होता है। तो हम उन संख्याओं को कितना मान लेते हैं, माना हुआ संख्याएं ए और बी हैं। अब उनका महत्तम कितना दिया है, उनका महत्तम दिया है तेरह, तो एक संख्या को हम मानेंगे तेरह ए और दूसरी संख्या को मानेंगे तेरह बी। ठीक है, क्योंकि यहाँ गुणा लगा तो इसमें हमने मान रख दिए बराबर एलसीएम गुणा एचसीएफ। तो एलसीएम उनने कितना दे रखा है स्टूडेंट्स, यहाँ पर चार सौ पचपन और एलसीएम दे रखा है चार सौ पचपन और एचसीएफ कितना दे रखा है, तेरह। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे तेरह। स्टूडेंट्स जहां पर यहां से जब हम a इंटू बी की वैल्यू निकाल रहे होंगे तो यहां आ रहा होगा चार सौ पचपन गुणा तेरह और बटे में यहां आ रहा होगा तेरह गुणा तेरह। तेरह से तेरह कैंसिल आउट हो रहे होंगे तो इनका जो गुणनफल आ रहा होगा, अब हम तेरह से चार सौ पचपन में भाग करेंगे, मतलब यहां आ रहा होगा चार सौ पचपन बटे तेरह। ठीक है स्टूडेंट, तो तेरह तिरी उनतालीस, कितने बचे छह, उतारे पैंसठ, तेरह पना पैंसठ, मतलब ए इंटू बी का मान यहां पर हमें कितना आ गया स्टूडेंट्स, ए और बी का मान कितना आ गया, पैंतीस आ गया। ठीक है, अब हम यहां से पता करते हैं जो ए और बी का मान हमें पैंतीस मिला है, ए गुणा बी का मान पैंतीस मिला है, जैसा कि हम शुरू से करते आ रहे हैं। तो अब हमारे लिए अब ये गुणा पैंतीस से मतलब ऐसी संख्याएं देखना है जिनका गुणनफल कितना हो रहा हो, पैंतीस हो रहा हो। ठीक है, तो ऐसी संख्याओं के पेयरों को हम लिख लेते हैं। एक से ही चालू किया करें तो जिनका गुणा पैंतीस हो रहा तो एक तो एक और पैंतीस का गुणा ही पैंतीस होगा, फिर सात और पांच का गुणा भी कितना होगा स्टूडेंट, सात और पांच का गुणा भी पैंतीस होगा। और क्या पेयर हैं जिनका जो गुणा है वो पैंतीस हो रहा है, अब आप देखें नहीं है, और स्टूडेंट्स ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जिनका गुणा पैंतीस हो रहा है। इसका मतलब अब हमें यदि पेयर पूछते तो पेयर कितने होते, दो, लेकिन कह रहे हैं कि यदि उनमें से एक संख्या पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में स्थिर है तो वह संख्या क्या है। अब हम उन संख्या, यहाँ पेयर नहीं पूछा, उन संख्याओं को पूछा है। तो संख्याओं को हम कैसे फाइंड करते हैं आपको पता है, अभी हमने बताया कि यूनिट किसे मानते हैं, महत्तम समवर्तक को। महत्तम समवर्तक कितना दिया, तेरह, मतलब इनमें हम कितने का गुणा करेंगे, तेरह का। एक में भी तेरह का गुणा करेंगे तो एक संख्या प्राप्त होगी, और पैंतीस में भी तेरह का गुणा करेंगे तो दूसरी संख्या प्राप्त होगी। ठीक है, तो तेरह एकम कितना आएगा, तेरह आएगा, और तेरह का हम पैंतीस में गुणा करेंगे तो तेरह पंचे पैंसठ की पांच हसलाई छह, तेरह त्रि उनतालीस और छह पैंतालीस, कितना आ गया चार सौ पचपन। और यहाँ फिर अगली संख्या सात में भी हम तेरह का गुणा करेंगे तो तेरह सात इक्यानवे, और पांच में भी हम तेरह का गुणा करेंगे तो तेरह पना पैंसठ, मतलब हमें चार संख्याएं प्राप्त हुई, तेरह, चार सौ पचपन, इक्यानवे और पैंसठ। अब वो कह रहे थे कि वह संख्या क्या है जो पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में है, मतलब पचहत्तर से ज्यादा और एक सौ पच्चीस से कम। तो यहां आप देखो पचहत्तर से ज्यादा और एक सौ पच्चीस से कम, तो पचहत्तर से ज्यादा तो अठहत्तर है, पर अठहत्तर यहाँ है नहीं तो ये गलत होगा। ठीक है, एक सौ चार यहाँ ऑप्शन में दे रहा है पर एक सौ चार यहाँ संख्या नहीं है तो ये भी गलत है। इक्यानवे नाइन्टी वन कह रहे हैं तो देखो कह रहे हैं पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच, तो हाँ इक्यानवे जो है पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में है, पचहत्तर से ज्यादा एक सौ पच्चीस से कम। इसका मतलब स्टूडेंट्स हमारा आंसर क्या होगा, सी नाइन्टी वन इसका आंसर होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, इसी प्रकार से हमने आपको एक क्वेश्चंस करने के लिए दिया है, इसी प्रकार से करना है। कह रहे हैं दो संख्याओं का महत्तम समवर्तक सात व लघुत्तम समापवर्त एक सौ चालीस, यदि संख्याएं बीस और पैंतालीस के बीच हो तो उन संख्याओं का हमें योग फाइंड करना है। ठीक है, तो इसी प्रकार से करोगे, महत्तम समवर्तक सात है तो आप लिख लेना सात ए पहली संख्या गुणा सात बी दूसरी संख्या बराबर लासा गुणा मासा, तो महत्तम गुणा लघुत्तम कुछ भी पहले लिख दो। तो यहाँ से आप ए बी का मान जब निकाल रहे होगे तो सात गुणा एक सौ चालीस यहाँ पर आ रहा होगा, वो बटे में सात और आ रहा होंगे, सात से सात नहीं, सात गुणा सात दो बार आ रहे होंगे, एक सात से एक सात कट जाएंगे और सात एकम सात, सात दूनी चौदह। स्टूडेंट्स यहाँ पर ए गुणा बी का मान कितना आ रहा होगा, ए गुणा बी का मान आ रहा होगा बीस। अब हमें ऐसी संख्याओं के पेयर लिखना है जिनका गुणा बीस होता है। तो ऐसी कौन कौन सी संख्याएं हैं जिनका गुणा बीस होता है, आप एक से ही चालू किया करें तो एक तो हो जाएगी आपकी एक और बीस, ठीक है स्टूडेंट्स। फिर एक हो जाएगी दस और दो, दस दूनी बीस, बीस एकम बीस, दस दूनी बीस, और एक हो जाएगी चार पंचे बीस या पांच चौको बीस, मतलब इनको एक ही मानते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो कितने पेयर मिले हमें, तीन पेयर मिली। अब हमें यदि उन संख्याओं को फाइंड करना है कि वो संख्याएं क्या क्या हैं, तो हमने आपको बताया था महत्तम समापवर्तक में हम क्या कर देते हैं, गुणा, महत्तम समापवर्तक ही यूनिट होती है, तो महत्तम कितना दिया सात, तो यहां भी हम कितने का गुणा करेंगे सात का, तो एक सत्ते सात आ जाएगा, बीस सत्ते एक सौ चालीस आ जाएगा, दस सत्ते सत्तर आ जाएगा, दो सत्ते चौदह आ जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस आ जाएगा और पांच सत्ते कितना आ जाएगा पैंतीस आ जाएगा। अब स्टूडेंट्स क्या कह रहे हैं कि ऐसी हैं वो संख्याएं, यदि संख्याएं बीस और पैंतालीस के बीच हैं, तो अब आप यहां देखो कि बीस और पैंतालीस के बीच कौन कौन सी संख्याएं हैं, बीस और पैंतालीस के बीच, बीस से ज्यादा पैंतालीस से कम, तो क्या सात है? बिल्कुल नहीं है, सात नहीं है, बीस और पैंतालीस के बीच का कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, बीस और पैंतालीस के बीच, तो बीस और पैंतालीस के बीच स्टूडेंट्स कौन कौन सी संख्याएं हैं बीस और पैंतालीस के बीच में, एक तो बीस और पैंतालीस के बीच में अट्ठाईस है, कितनी है बीस और पैंतालीस के बीच में, एक तो अट्ठाईस है और एक कितनी है पैंतीस है, एक कितनी है पैंतीस है, और है क्या, और उनका योग पूछ रहे थे तो हम उनको जोड़ेंगे, बीस से ज्यादा पैंतालीस से कम, तो देखो बीस से ज्यादा पैंतालीस से कम, बीस से ज्यादा पैंतालीस से कम, बीस से ज्यादा अट्ठाईस और पैंतालीस से कम पैंतीस, बस इनको हम जोड़ेंगे तो आठ और पांच तेरह के तीन हंसला एक दो और तीन पांच और एक छह, इसका आंसर स्टूडेंट्स कितना आ रहा होगा तिरसठ इसका आंसर होगा। ठीक है, इसी प्रकार के दो तीन टाइप के क्वेश्चंस को हम और देख लेते हैं। ठीक है स्टूडेंट, जल्दी ही बस एंड हो जाने वाले हैं, एक टाइप क्वेश्चन और हम इसी में आपको बता देते हैं। तो देखते हैं अगले प्रकार के क्वेश्चंस को। इसमें क्या कह रहे हैं, इसमें कह रहे हैं स्टूडेंट्स कि बस आपको ज्यादा से ज्यादा दस मिनट और लगना है। कह रहे हैं वह छोटी छोटी संख्या ज्ञात करो जिसमें सात जोड़ने पर प्राप्त नई संख्या आठ, बारह, दस और सोलह से पूरी पूरी विभाजित हो जाए। सबसे पहले तो आप ये समझो स्टूडेंट्स, कभी भी लिखा हो छोटी से छोटी संख्या तो आप लघुत्तम निकाला करें, कहीं लिखा है बड़ी से बड़ी तो महत्तम हम निकालते हैं। ठीक है, जिसमें सात जोड़ने पर प्राप्त संख्या अठारह, बारह, दस, सोलह से विभाजित हो जाए, मतलब इससे विभाजित हमें करना है आठ, बारह, दस, सोलह से सबसे।
ठीक है, पूरा पूरा भाग लग जाए तो इनसे तो बड़ी ही होगी, तो इनसे बड़ी महत्तम तो हो नहीं सकती, इनसे बड़ी लघुत्तम होगी। इसका मतलब क्या हुआ स्टूडेंट्स कि हमें सबसे पहले आठ, बारह, दस और सोलह का एलसीएम, मतलब लघुत्तम तो हमें निकालना ही पड़ेगा, तो हम पहले इनका लघुत्तम निकालते हैं, दो से भाग करेंगे चार बार, ठीक है, बड़ी एस इसी मेथड से निकाला करें क्योंकि ये सोलह बड़ी संख्या है, कुछ ज्यादा सबके भाग में डायरेक्ट मेथड से नहीं होगा विदाउट पेन, पेन पेपर, ठीक है। दो का आठ में किया चार बार, बारह में किया छह बार, यहाँ पांच आएगा और यहाँ आठ आएगा। फिर हम दो से कर रहे होंगे तो दो आएगा, यहाँ तीन, पांच भाग नहीं जा रहा, यहाँ चार। फिर हम दो से कर रहे होंगे तो यहाँ एक, तीन भाग नहीं जा रहा, पांच भाग नहीं जा रहा, यहाँ दो आएगा, ठीक है। फिर हम दो से करेंगे, हालांकि वहीं छोड़ दिया जाता है जहां अभाज्य संख्या आ जाती है, यहीं छोड़ देते हैं हम, टाइम खराब होता है यहाँ पर, ठीक है। फिर हम पांच से कर रहे होंगे तो सब जगह एक एक आ जाएगा और एक एक जहां आता है प्रक्रिया समाप्त हो जाती है। तो स्टूडेंट्स जब हम यहाँ पर इनका लघुत्तम समवर्त निकाल रहे होंगे तो दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो चार बार, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो चार बार, और फिर गुणा तीन गुणा पांच गुणा तीन गुणा पांच ये हमें मिल रहा होगा। जब हम इनका गुणा करेंगे तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह त्रि अड़तालीस पंचे अड़तालीस पंचे हम यहाँ पर कर रहे होंगे, पांच अट्ठे चालीस का शून्य हासिल चार, पांच चौक बीस और चार चौबीस, इसका कितना आ रहा होगा दो सौ चालीस। तो स्टूडेंट्स ये जो आठ बारह दस सोलह होगा इन सब का दो सौ चालीस में इन सब का अलग अलग भाग लग जाएगा, आप भाग लगा करके देखना। लेकिन वो क्या कह रहे थे कि वह छोटी छोटी संख्या ज्ञात करो जिसमें सात जोड़ने पर, तो सात जोड़ने पर यह हमें प्राप्त हुआ है, माना वास्तविक संख्या क्या होगी स्टूडेंट्स, सात जोड़ने पर हमें प्राप्त हुआ है, मतलब वास्तविक संख्या क्या होगी, तो वास्तविक संख्या होगी दो सौ चालीस में से हम सात को घटाएंगे तो यहां हमारा आंसर कितना आ रहा होगा, दो सौ तैंतीस आ रहा होगा, यही हमारा आंसर होगा। मतलब छोटी छोटी संख्या दो सौ तैंतीस होगी कि जिसमें यदि हम सात जोड़ दें तो दो सौ चालीस बन जाएंगे और दो सौ चालीस में इन सब का पूरा पूरा भाग जाता है, लघुत्तम का पूरा पूरा भाग इनमें जा रहा होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, एक और क्वेश्चन इसमें है इसी प्रकार से, वह छोटी छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। इसको टाइप हम चार ले लेते हैं, इसको आज का टाइप चार मान लेते हैं, इसको हम, ठीक है, टाइप चार ही शायद हुए हैं, ठीक है, टाइप से कुछ नहीं होता, आप तो सभी प्रकार के क्वेश्चंस आपसे बनने लगे, ये हमारी इच्छा है स्टूडेंट्स। आप बस लाइक करते चलें वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर करके आप हमारी हेल्प कर सकते हैं। तो क्या कह रहे हैं इस क्वेश्चन में, ठीक है, उसी टाइप चार का इसको आप फर्स्ट मान लो, इसे आप टाइप चार का सेकंड मान लो। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें से ग्यारह घटाने पर प्राप्त संख्या, जो प्राप्त नई संख्या है वो चौदह, पंद्रह, इक्कीस, बत्तीस, साठ से पूरी पूरी विभाजित हो जाए। स्टूडेंट्स ये बिल्कुल वही प्रश्न है, आप चौदह, पंद्रह, इक्कीस, बत्तीस और साठ का क्या निकालें, आप निकालें इनका एलसीएम, जो भी इनका एलसीएम होगा। इसमें कह रहे हैं ग्यारह घटाने पर, तो यदि देखो यहाँ क्या कह रहे थे, यहाँ कह रहे थे सात जोड़ने पर, तो हमने यहाँ घटा के उत्तर प्राप्त किया। यहाँ कह रहे हैं ग्यारह घटाने पर, तो आप जो भी मिले उसमें ग्यारह जोड़ देना, तो आपका आंसर प्राप्त हो जाएगा। और स्टूडेंट्स इसके आंसर आप हमें बताएं। इसका ऑप्शन में ए हमने दिया है तैतीस सौ, बी यहाँ ऑप्शन हमने लिखा है तैतीस सौ इकहत्तर, सी यहाँ लिखा है तैतीस सौ पांच और डी हमने यहाँ लिखा है नन ऑफ these. Students आप यहाँ से हल करके हमें बताएं, कमेंट बॉक्स में लिखें कि टाइप चार का क्वेश्चन नंबर टू जो होगा, टाइप चार का क्वेश्चन नंबर टू होगा, इसका आंसर क्या होगा आप। स्टूडेंट्स एक टाइप और इसमें बचा है जिसका नाम टाइप फाइव है। जब केवल एलसीएम और एचसीएफ दिया हो, महत्तम समावर्तक नहीं दिया हो, तब इनको कैसे हल करते हैं देख लेते हैं। कह रहे हैं दो संख्याओं का एलसीएम और एचसीएफ क्रमशः पंद्रह सौ तीस व इक्यावन है, दोनों संख्याओं के संभावित युग्म कितने होंगे। क्या कह रहे हैं, मतलब क्या दिया है उनने, पहले एलसीएम कितना दे रखा है पंद्रह सौ तीस, पहले का पहले होता है, और एचसीएफ हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इसका कितना दे रखा है उनने इक्यावन दे रखा है। कह रहे हैं दोनों संख्याओं के संभावित युग्म कितने होंगे, ऑप्शन है चार तीन, ठीक है, यहाँ कुछ भी कर लो पांच, और फिर कह रहे हैं एक। ठीक है स्टूडेंट, तो इस प्रकार के प्रश्नों को हम कैसे करते हैं, तो उसी प्रकार से करते हैं। कैसे करेंगे हम, प्रथम संख्या गुणा लिखते हैं दूसरी संख्या बराबर एलसीएम गुणा एचसीएफ, मतलब दोनों संख्याओं का गुणनफल। और ये हमेशा ऐसा होता है स्टूडेंट्स, आप देखना ऐसा करके हमेशा दो संख्याओं का लघुत्तम और महत्तम आप निकालना, तो दोनों संख्याओं का गुणनफल जो होता है वो उनके लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक के कैसा होता है, बराबर होता है। तो इस प्रश्न को जब हम कर रहे होंगे स्टूडेंट्स, तो प्रथम संख्या गुणा द्वितीय संख्या, अब यहाँ वो संख्या हमें दी नहीं है, तो माना एक संख्या ए है और एक संख्या बी है, तो ए गुणा बी बराबर हम यहाँ क्या कर रहे होंगे, क्या कह रहे हैं वो, एलसीएम गुणा एचसीएफ, क्या कह रहे हैं, एलसीएम गुणा एचसीएफ। तो एलसीएम का मान कितना दिया है यहाँ पर पंद्रह सौ तीस दिया है, और एचसीएफ कितना दिया है यहाँ पर इक्यावन। लेकिन हमने आपको बताया था कि यदि आपको महत्तम, हाँ इसमें महत्तम समावर्तक दिया है, गलत कह रहे थे हम, संख्या नहीं दी है, महत्तम समावर्तक कितना दिया है इक्यावन। तो यहाँ इन संख्याओं में हम इक्यावन का क्या कर रहे होंगे स्टूडेंट्स, इक्यावन का यहाँ गुणा कर रहे होंगे, मतलब इक्यावन ए गुणा हम लिख रहे होंगे यहाँ पर इक्यावन बी, इक्यावन ए गुणा इक्यावन बी बराबर, इस प्रकार से ये दो संख्याएं इक्यावन ए और इक्यावन बी होंगी। महत्तम समावर्तक को हमेशा आप यूनिट माना करें। यहां से जब हम ए बी का मान निकाल रहे होंगे तो यहां आ रहा होगा पंद्रह सौ तीस गुणा इक्यावन बटे ये इक्यावन और इक्यावन ये कहाँ जाएंगे बटे में, इक्यावन से इक्यावन कट जाएंगे स्टूडेंट्स। यहां हमें ए गुणा बी का मान कितना मिला, यहां हमें मिला पंद्रह सौ तीस बटे इक्यावन। अब जब हम इक्यावन से पंद्रह सौ तीस को काट रहे होंगे तो इक्यावन त्रि एक सौ तिरपन और एक सौ मतलब यहां हमें यहां हमें कितना मिल रहा होगा स्टूडेंट्स, यहां हमें मिल रहा होगा ए गुणा बी, ए गुणा बी का मान कितना मिल रहा होगा, तीस मिल रहा होगा। अब हमें क्या करना है, यहां से ऐसी संख्याओं को लेना है जिनका गुणनफल कितना हो रहा है, तीस हो रहा है, जिनका गुणनफल तीस हो रहा है, ऐसी संख्याओं को हम लेते हैं। तो ऐसे कितने पेयर बनेंगे, युग्म की तो चर्चा करी गई, एक तो एक से ही चालू किया करे तो एक और तीस एक युग्म बनेगा, फिर छह और पांच जिनका गुणा तीस हो, ये है धन आता तो धन, ऋण आता तो ऋण, गुणा तीस है तो छह पंचे तीस हो रहे, फिर पंद्रह दूनी भी तीस हो रहे, फिर एक पेयर दस गुणा तीन का भी बन रहा, दस तिया भी तीस हो रहे स्टूडेंट्स। तो ऐसे कुल पेयर कितने बन रहे हैं, अब आप देखो अभी हाल तो कुल पेयर चार बन रहे, लेकिन हम कैसे पेयर लेते हैं हमेशा, जिनका महत्तम समावर्तक एक हो, मतलब हम सह अभाज्य संख्याओं के पेयर को ही शामिल करते हैं। तो देखो एक और तीस का महत्तम एक है, बिल्कुल है, छह और पांच का महत्तम एक है, पंद्रह और दो का महत्तम एक है, दस और तीन का महत्तम एक है स्टूडेंट। तो इसका मतलब क्या होगा हमारा, इसका मतलब होगा इसका आंसर कितना होगा, चार, मतलब चार पेयर बन रहे होंगे, इसका ए आंसर सही होगा। दूसरा कह रहे हैं संख्याओं के कितने युग्म बनेंगे जिनका एच सी एफ सोलह और एलसीएम एक सौ छत्तीस है। इसको देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सब स्टूडेंट्स हमने छठे हुए प्रश्न जैसे एससी में पूछे हैं पिछली कक्षाओं में, उन्हीं को इसमें शामिल किया है। तो महत्तम समावर्तक कितना है, सोलह, तो हम कहेंगे संख्या है सोलह ए गुणा सोलह बी बराबर एलसीएम गुणा एलसीएम गुणा एच सी एफ, ठीक है। तो एच सी एफ कितना है, सोलह है स्टूडेंट्स। जब हम यहां से ए बी का मान निकाल रहे होंगे तो एक सौ छत्तीस गुणा सोलह बटे ये सोलह गुणा सोलह नीचे आ जाएंगे, सोलह से सोलह कट रहे होंगे, तो ए गुणा बी बराबर आ रहा होगा एक सौ छत्तीस बटे सोलह। अब आप देखो क्या सोलह के दुनिया में एक सौ छत्तीस आते हैं, नहीं आते। सोलह की दुनिया में सोलह की टेबल पहाड़े में एक सौ छत्तीस नहीं आते, मतलब सोलह से एक सौ छत्तीस पूरा पूरा नहीं कट रहा है। इसलिए स्टूडेंट्स जब कभी भी ध्यान से सुनो, नोट लगा के लिख लो, जब कभी भी ये पूरे पूरे कैंसिल आउट नहीं हो रहे होते हैं तो हमारा आंसर होता है एक भी पेयर नहीं होगा, इसका आंसर डी होगा। एक भी पेयर ऐसा नहीं होगा, एक भी युग में ऐसा नहीं होगा कि जिनका महत्तम समावर्तक सोलह और लघुत्तम समावर्तक एक सौ छत्तीस हो। स्टूडेंट्स आज का वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।